मुंबई विधान भवन के सत्रों को लेकर काफी गहमा गमे शुरू है ऐसी स्थिती में विधान भवन के दोनों सत्नों का काम काच काफी चुनोती भरा चल रहा है आईए देखते हैं विधान भवन से हमारी खास बेशकर महारास्ट राज्य का मुंबई अदिवेशन शुरू है 2019 इस अदिवेशन में पिछल आज पाच्वा दिन है और लगभग चार दिन बीच चुके है पहले दिन तो अनुमोदन हुआ है दुसरे दिन अर्थसंकल्पिय का जो बजट सत्र था सुधिर मुंगटिवार जी ने जो बजट पेश किया हुआ था इस बजट की पूरी की पूरी कॉपिया बहार सोशल मेडिया पे भेजी गई है ऐसा आरोब मुंडे जी ने लगाया हुआ था विपक्ष के नेता जो है विधान परिशत के उसके बाद दो तीन तिसरे दिन के सत्र में इस जगह की कैंटीन में लगभग चीकन के टुकड़े पाए गये है ऐसा जब बताया गया तो चौथे दिन मानिय अजित दादा पौर साब ने उसको सदन में पेश किया और उसके उपर मानिय मुख्यमंत्री देविन फंडमनिस जी ने सदन को कहा कि जो कैंटीन की जो गुनवत्ता वगरे है इसको FSI के दाइरे में लेके आने का हम लोग ये करेंगे और उस पर कड़ी कारवाई की जाएगे लगबग देखा जाये तो इस अधिवेशन के आज पांच दिन बिच चुके है लेकिन सदन की जो कारवाई है जैसी चलनी चाहिए वैसी नहीं चल रही है स्कूलों की स्वास्त की साथी साथ बिजली पानी यहां सारी विवस्ताओं पर भी चर्चा इस सदन में चल रही है और यह सारी चर्चाओं का कहीं न कहीं महारस्त की जनता को लाब होगा ऐसा सरकार का कहना हुआ है मैं MNS News के लिए जिशान भाई विधान बहुन मुंबई से है राज्य सरकार का लगपक चार महर का काल ही शेश है ऐसे में सरकार के सामने काफी चुनावतिया है जिसके चलते अगामी विवधान सभा राज्य के चुनाव को लेकर काफी गयमा गमी है देखते हैं विपक्ष सक्ता में आता है या फिर विपक्ष अगली सरकार में भी स्विपक्ष में होगा है विपक्ष के नीता पूर जोर से दोनों सत्नों में गरज रहे हैं लेकिन क्या सरकार सुन रही है MNS News Life की खबरे देखने के लिए आज ये Play Store से MNS Hindi App डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सिस्क्राइब करें